स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल स्मार्ट जॉप्स में तो दोस्तों दिखिए आज ये वेकेंसी आ रही है CWRDM Requirement 2021 की तरफ से दिखिए इसका फूल नेम है Center for Water Resources Development and Management अब दिखिए इसमें जो है Fresher Student apply कर सकते हैं Project Assistant and Project Flow कि जो है पोस्त है वाक इंटर्व्यू है लास्ट आपकी 25 नेवंबर से 7 देसमबर है अब देखिए हम इस वीडियो में जानेंगे कि किस किस जॉब लोकेशन पर हमारा ये इंटर्व्यू है इंट साथी साथ हम जानेगे कि लास्ट डेट कितनी है और किस किस डेट को हमें जाना चाहिए अब देखिए हमारा यहाँ पर Company के बारे में काफे चीज़ें यहाँ पर दी गई है जो आप पढ़ सकते हैं Telegram के माद्दम से से यह PDF आपको Telegram पर प्रोवाइट हो जाएगा और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी आप वहां से जॉइन कर लीजिए अब देखिए साथी साथ आप लोग Telegram पर आप जॉइन रही है क्या होता है कि कभी के भी मैं वीडियो को नहीं बना पाती हूँ और urgently मेरे पास notice आता है कि यह job यहां से है तो मैं क्या करती हूँ मैं वीडियो नहीं बनाती हूँ और मैं directly Telegram पर send कर दीती हूँ जिसी का क्या होता है आप लोग को information मिल जाती है बट अगर मेरे पास time होता है और मैं किसी भी problem की मैं फसनी की बज़े से मैं वीडियो नहीं create कर पाती हूँ तो आप लोग को direct information देती हूँ बट आप लोग को ऐसा नहीं है कि मैं information नहीं देती हूँ तो इसलिए आप लोग Telegram से जुड़े रहा करिए अब देखिए हम लोग बात करते हैं website की तो यह है www.cwrdm.organization position है हमारी project assistant या project follow junior research flow अब देखिए job location है हमारी केरला यह हमारी यहाँ पर देखिए जो job location केरला है और देखिए यह job location है यहाँ पर और साथी साथ देखिए salary की बात करें हम दहाँ पर देखिए salary है हमारी project assistant की 19,000 काफी अच्छी salary दे रहे हैं यह लोग and project flow की है 22,000 से 27,800 junior research flow की है 31,000 आपकी देखिए starting salary है काफी अच्छी है इतने मतलब कह सकते हैं आप लोग fresher student के लिए काफी अच्छी job है अब देखिए qualification हम लोग बता चुके हैं इसमें अब देखिए qualification में माल लीची हम लोग project assistant की बात करते हैं तो इसमें BSC chemistry से या फिर हम लोग कह सकते हैं जो diploma वाले student है और civil से जिनों ने diploma किया है वो student जा सकते हैं civil diploma वालों के लिए बहुत ज़्यादा great opportunity है काफी अच्छी job है आप लोग यहाँ पर apply कर सकते हैं और project flow students के लिए यहाँ पर इस post के लिए BSC agriculture, BTEC agriculture and MSC environment science यह वाले student apply कर सकते हैं साथी साथ देखे with experience in handle digital library software and web technology और देखी यहाँ पर काफी सारी यह जो है मैं आप लोग को सिर्फ यह यहाँ पर बताती हूँ देखे MSC है MSC metrology chemistry and देखी यहाँ पर M.Tech एक सकंद देखे M.Tech यहाँ पर student apply कर सकते हैं इस branch के और यहाँ पर देखे B.Tech civil से जो student है वो apply कर सकते हैं अब देखी यहाँ पर जो है junior researcher की जो post है उसमें जो है हमारे M.E.M.Tech in water resources से आप लोग apply कर सकते हैं देखी इन दोनों post हैं क्या है आप लोगों के लिए diploma वालों के लिए जो है space नहीं है लेकिन आप लोग apply कर सकते हैं project assistant के लिए आप लोग इसमें apply कर सकते हैं only civil वाले यह only civil वालों के लिए opportunity है अब देखिए इस limit की बात करें तो देखिए minimum age आप लोग जानते हैं 18 होती है maximum हमारी हा 36 है तो बात करें हम लोग selection process की तो selection process देखिए walk interview है हमारा यहाँ पर अब देखिए हम लोग जाने के vacancy तो vacancy हमारी देखिए यहाँ पर दे रखी है vacancy कोई आप लोग को एक accurate नहीं किया गया है one vacancy in each post ओके अब देखिए यहाँ पर क्या है आप लोग को note में दिया गया है दिख सकते हैं आप लोग timing दी गई है interested candidate can we appear for walk in interview CWRMS head quarters ओके अब timing देखिए यहाँ पर 10 AM है ओके और देखिए यहाँ पर अपने जो भी qualification है certificate है and experience है वो सारी चीज़ें आप लोग यहाँ पर साथ में लेकर आईएगा अब देखिए बात करें हम लोग date की interview date है हमारी यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग देखिए interview date है हमारी यहाँ पर प्रोजेक्ट असिस्टेंट के लिए 25 मतलब 25 नवेंबर या 29 नवेंबर को आप लोग जा सकते हैं project flow के लिए हैं यहाँ पर 27 नवेंबर 30 नवेंबर 1 दिसंबर 2 दिसंबर 3, 4 और 6 दिसंबर इन डेट को आप लोग जा सकते हैं junior research की जो post है उसके लिए interview के लिए आप लोग 7 दिसंबर को जा सकते हैं तो यह काफी सारी हमारी date है इन dates को आप लोग जा सकते हैं अब देखिए आप लोग को apply कैसे करना है देखिए यहाँ पर दिया गया है all the interested and eligible candidate can attend the walk interview देखिए आप लोग का walk interview यहाँ पर आपको application या किसी भी site पर आप लोग को अपनी information फिल नहीं करनी होगी आप लोग को walk interview है आप लोग को direct वहाँ जाना होगा साथ देखिए जो requirement document है साथ में उन्हें documents को आपको लिखी जाना होगा और आप लोग कुछ photocopies और अपने recently photos भी आप लोग लेके जाएए दोस्तों आप लोग जरूर चाहिए अगर civil वालों को job करनी हो private तो काफी अच्छी job है आप लोग जा सकते हैं तो दोस्तों इसी प्रकार की notifications related आप हमारे चैनल को subscribe कर ले अगर वीडियो अच्छी लोगी हो तो एक वीडियो को like सरूर कर दे तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स वीडियो में जब तक के लिए बाइ बाइ थाइंक यू